तो हलो एंड वेलकम टू एब्रिवन आज हम लोग देखने वाले हैं जो डॉक्टिंग का मेजरमेंट होता है वह कैसे करते हैं एक मसीन लेते हैं 6.3 टन का ठीक है उसमें डॉक्टिंग का मेजरमेंट करेंगे ड्रॉइंग भी मैं आप लोग को दिखाऊंगा तो सबसे पहले है क्वायव होता है जो रेक्टैंगल का होता है और जो टेपर होता में इक साइड साइड होता है फिर इसको kokने ड्रॉह इड्य अब इसके बाद से यहां पर नंबरिंग दिया हुआ है टाइप 1 2 3 4 5 6 यहां पर कौन कौन से डक्ट यूज़ हुआ है टाइप 1 1 यानि स्ट्रेट डक्ट से तो इसका बीर्थ है जो 800 mm और जिसका हाइट है 250 mm बीर्थ हाइट हो गया जो इसका लेंथ आएगा ओ लेंथ कहां स 16 mm यानि 3.2 मीटर का यह लेंथ का इस साइज का इतना लेंथ का मेरा डक्टिंग है दूसरा में आगे टेपर जो टेपर है वह टेपर 800 250 फिर अधर साइड है 650 250 और जो टेपर है 650 mm का है ठीक है उसके बाद टेपर खतम होगे फिर सेकेंड वाला चलेगा यानि स्ट्रेट डक है यहां पे टेपर आगया 650 and 450 फिर अफिक्त में आगया आपका फिप्ध में आगया आपका यानि तीन स्टेट दाट अपर है ठीक है नाइच एक दो तीन चार स्टेट डग्ट है और तिन टेपर है तो अभी इसका ड्रौइंग में दिखाऊँगा ठीक है उसके बाद आप स्कुैर मिट्र को यहां जना ज्सीट का थीकनिस है जिसमें यहां पर गेज होता है मूटाई को बताता है कितना थीकर है तो यहां पर 12-20 इस 22 ड़न्क फोट यानि धीट जitsu जादा होगा यह उद्लों पतला होगा रचाइप 24 ज्यादा है यानि इसका सीट पतला होगा तो यह कितना लग गया है में स्क्वाइर मिटर में 15 लग गया है तो अब ड्रोइंग्स दिखाता हूं ड्रोइंग्स में यह मशीन है ठीक है 6.3 TR का मशीन है हम लोगों ने देखा था यहां पर मौट कनेक्शन मौट कनेक्शन के बाद से जो साइज था 800 250 ठीक है यह लेंथ और बृत है जो इसका लेंथ आएगा आटो के ड्रोइंग से यहां पर वन एंड से लेके अधर एंड तक मेजर कर लेंगे तो यह 3.2 सम्थिंग आया था तो यह सेक्शन का हो गया फॉर्स टेट ड्रोइंग्ट फिर उसके बाद से देखा था टेपर यानि यह टेपर वाला डॉक्ट का है इस 450 यह हो गया दोसरा सेक्शन हो गया एंड जो थार्ड सेक्शन हो गया स्ट्रेट डक्ट 650 बाई 200 और जो पॉर्थ वाला हो गया 300 बाई 250 और इसका मेजरमेंट करेंगे लिया था आटोकेट ड्रोइंग से 1 2 3 4 स्टेट डक्ट है और 3 जो मेरा टेपर है तो इस मशीन के लिए यह ड़क्टिंग है कितना स्कॉर मिटर आया था 15 एप्रोक्स 15 मीटर ड़क्टिंग आया तो इस तरह से एक मशीन का मेजर किये इसी तरह से कोई भी मशीन का हम लोग मेजरमेंट कर सकते हैं सो थैंक यू